Good morning students, welcome to my channel dreams make real. बच्चों, आज हम लोग शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली से जो वर्कशीट नंबर 78 आई है और जिसकी दिनांक 3 अक्टूबर 2020 है, आज हम इस वर्कशीट को समझकर इसको अच्छे से सॉल्व करेंगे। तो बच्चों, अपना ध्यान इधर उधर नहीं भटकाना है, लगातार कंसंट्रेट बनाए रखना है, ठीक है। ये वर्कशीट जो है कॉमन वर्कशीट है आपकी क्लास सिक्स टू एट सभी बच्चों के लिए ये हमारी वर्कशीट है। तो बच्चों, सबसे पहले आप यहाँ पर अपना नाम लिखोगे, उसके बाद यहाँ पर आप अपनी कक्षा अध्यापक का नाम यानी कि क्लास टीचर का नाम आप यहाँ पर नोट करोगे। उसके बाद बच्चों, हमें साप्ताहिक गतिविधि, आज आपकी जो एक्टिविटी जो आपकी वर्कशीट आई है वो हमारी साप्ताहिक गतिविधि के ऊपर ही आई है। तो बच्चों, बहुत ही इंटरेस्टिंग वर्कशीट है, आप लोग सोचोगे और लिखोगे इस वर्कशीट को, तो ध्यान से करते रहना इस वर्कशीट को, ठीक है। प्रिय छात्र, इस सप्ताह भी हम प्रतिदिन की तरह दो मिनट माइंडफुल करेंगे। बच्चों, आपके स्कूल में डेली आपका जो जीरो पीरियड होता है माइंडफुलनेस का होता है, सभी बच्चों का होता है। तो क्यों कराया जाता है माइंडफुलनेस, आपको पता है, क्योंकि हमारा ध्यान जो है, ताकि हम कंसंट्रेट करके अपना पूरा जो टाइम है हमारा स्टडी का उस पर लगा सकें, अपने दिमाग को साइलेंट उस पर कर सकें, मोड पर अपने दिमाग को सेट कर सकें, हमें बहुत शांति मिलती है इधर उधर की बातों से। तो इसीलिए सुबह के टाइम हम माइंडफुलनेस इसलिए ही करते हैं जिससे हम बहुत ही ताजगी महसूस करते हैं, हमारा दिमाग जो है बहुत ही जो क्या रहता है, शार्प रहता है, शांत रहता है और फिर आगे का हमारी जो पूरी दैनिक दिनचर्या होती है वो अच्छे से हमारी हो जाती है दो मिनट का माइंडफुलनेस करने के बाद, ठीक है बच्चों। तो इसलिए ये मॉर्निंग में इसलिए हम लोग इसको दो मिनट के लिए ज़रूर करना चाहिए। तो इसके बाद हमारी है सप्ताह की गतिविधि, उपयोगी वस्तुएँ, ठीक है। तो ये इसमें कुछ चीज़ें आपसे पूछी हुई हैं, आपको वो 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 अपने उत्तर में लिखते जाना है, ठीक है। तो ध्यान से पूरी वर्कशीट आप लोग समझेंगे। घर में उपलब्ध सभी वस्तुओं की एक सूची बनाइए। तो बच्चों, आप लोगों को पता है कि घर में, हमारे घर में कौन-कौन सी वस्तुएं उपलब्ध होती हैं, उन सभी वस्तुओं के नाम नोट करिए। आप बहुत सारी वस्तुओं के नाम नोट कर सकते हैं, अगर आप चाहो तो, खुद से लिखना चाहो तो आप बहुत सारी वस्तुओं के नाम नोट कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि आपको पता है बर्तन है, पंखे हैं, पलंग, कुर्सी, मेज, कंघा, तौलिया, ये सब वस्तुएँ जो हैं वो हमारे घर में मौजूद होती हैं, ठीक है। सेकंड इसमें पूछा है एक और सूची तैयार करें जिसमें ऐसी वस्तुओं का नाम लिखिए जो रोज प्रयोग में लाई जाती हैं। तो बच्चों बताइए, जैसे आप सुबह उठते हैं, सुबह से लेकर रात तक आप किन किन वस्तुओं का डेली यूज़ करते हो, रोज प्रयोग करते हो, बताइए। सबसे पहले आप टूथब्रश का ही यूज़ करते हो, मग का यूज़ करते हो, बकेट का यूज़, बाल्टी का यूज़ करते हो, है ना। फिर कंघा है, तौलिया है, कपड़े हैं, गिलास है, कटोरी, चम्मच, इन सभी वस्तुओं की सूची आप बना सकते हो। तीसरी बात उन्होंने पूछी हुई है, ऐसी वस्तु की सूची बनाएँ जिनको सप्ताह में एक बार प्रयोग किया जाता है। तो बताइए बच्चों, कौन-कौन सी वस्तु ऐसी होती हैं जिनको सप्ताह में, वीक में एक बार यूज़ किया जाता है। जैसे कपड़े धोने की मशीन होती है, वॉशिंग मशीन जिसको बोलते हैं, है ना। कभी-कभी कढ़ाई भी होती है जो कि मम्मी कहती हैं कि नहीं बेटा, एक हफ्ते में एक ही बार पकौड़े खाने हैं, ये खाने हैं। तो इस तरह से आप इन वस्तुओं की भी सूची बना सकते हो। चौथी बात इन्होंने हमसे पूछी है, एक ऐसी सूची तैयार करें जिनको एक महीने में एक बार प्रयोग किया जाता है। तो बता दो बच्चों, किन किन चीज़ों को हम एक बार प्रयोग करते हैं एक महीने में, बताओ। जैसे कि हम आ, कलर यूज़ करते हैं एक महीने में, अपनी गाड़ियों को बाहर निकालते हैं, कहीं घूमने के लिए जाते हैं, साइकिल है, बाइक है। तो इस तरह से जो है हम एक महीने में प्रयोग होने वाली वस्तु की भी सूची बना सकते हैं। आगे बच्चों पूछा हुआ है, ऐसी वस्तु की सूची बनाइए जिनका लगभग एक साल में यूज़ होता है, एक साल में आप प्रयोग करते हो। तो बताइए बच्चों, एक साल में तो दिवाली, होली, दशहरा, जन्मदिन, ये सब चीज़ें आती हैं। तो इनमें जो उपयोग में आई जाती हैं वस्तुएं, पटाखे हैं, दिवाली के रंग हैं, होली के रंग हैं, है ना। तो इसी तरह से जन्मदिन जब हम किसी का बनाते हैं तो उसमें हम क्या-क्या चीज़ें यूज़ करते हैं, मोमबत्ती है, है ना, और सजावटी सामान है, टोपी है, ये सब चीज़ें हम एक साल में एक ही बार यूज़ करते हैं। ऐसी वस्तु की सूची बनाइए जिनका प्रयोग कभी नहीं होता। बताओ बच्चों, किन वस्तुओं का प्रयोग आप नहीं करना चाहते हो, है ना। कोई टूटी फूटी वस्तुएं होती हैं, टूटी फूटी बाल्टी हैं, मग है, टूटे फूटे बर्तन हैं, पुराने कपड़े हैं, छोटे कपड़े हैं, इन सब चीज़ों का प्रयोग आप नहीं करना चाहते हो। यदि हम प्रयोग में न होने वाली वस्तु को ना खरीदें तो इसका क्या प्रभाव होगा, है ना। समाज पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसका, समाज पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसका, और पर्यावरण पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो क्या मतलब, अगर किसी वस्तु की हमें ज़रूरत नहीं है और हम उसको नहीं खरीदते हैं तो उसका आप पर, समाज पर और पर्यावरण पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो बच्चों आओ अब हम इन सबके जो है उत्तर भी देख लेते हैं कि हम आओ बच्चों इन सब के हैं हम देख लेते हैं, ठीक है। जैसे कि घर में उपयोग में आने वाली वस्तु की सूची, पंखा, किताब, अलमारी, जूते, बर्तन, कंघी, टीवी, पलंग, कुर्सी आदि। ठीक है, ऐसी वस्तुएँ जो रोज उपयोग में लाई जाती हैं, प्रयोग में लाई जाती हैं, जैसे बर्तन है, कपड़े हैं, पलंग है, चप्पल है, पंखा, तौलिया, मोबाइल इत्यादि। बच्चों, आप कुछ और भी लिख सकते हैं, अगर आपके माइंड में कुछ और आ रहा है तो आप वो भी लिख सकते हो। ठीक है, फिर है ऐसी वस्तु की सूची जिनका सप्ताह में एक बार प्रयोग किया जाता है। बताओ बच्चों, किन का प्रयोग किया जाता है सप्ताह में एक बार? मैंने बताया था कपड़े धोने की मशीन है, गिटार है, खेल खिलौने हैं, पकौड़े बनाने के लिए कढ़ाई है, है ना। और कुछ मिस्टेक हो गई है, ये आप ठीक कर लेना, लिए भी ऐसे बनेगा बच्चों हमारा। बाइक है, साइकिल है और आदि। ठीक है, तो इस तरह से आप लोग इन वस्तुओं के नाम लिख लोगे। आगे पूछा है कि एक महीने में एक बार प्रयोग में लाई जाने वाली वस्तुओं की सूची। मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, जैसे कि फास्ट फूड या जंक फूड हम कहते हैं कि एक महीने में सिर्फ एक बार ही खाना है। आइसक्रीम है, केक है, कार वगैरह भी हम सोचते हैं कि एक महीने में एक बार ही ड्राइव करते हैं, कहीं घूमने जाते हैं ना। फिर नेक्स्ट पूछा है एक साल में एक बार इस्तेमाल होने वाली वस्तु की सूची। वो मैंने आपको बताई है, जैसे होली के रंग है, राखी, पटाखे, जन्मदिन के लिए लड़ियाँ, मोमबत्ती, सजावटी सामान है, कंडल है, डांडिया, करवा, पेंट कलर आदि। क्योंकि एक साल में एक बार ही हम लोग सोचते हैं कि अपने घर में पेंट कराया जाए। ऐसी वस्तुएँ जिनका प्रयोग नहीं होता है, जैसे पुराने कपड़े हो गए, बर्तन हो गए, टूटे फूटे खिलौने हो गए, है ना, छोटे बर्तन, फिर मैंने दो बार लिख दिया इसको, छोटे कपड़े हो गए, पुराने किताबें इत्यादि, है ना, जिसका प्रयोग हम नहीं करना चाहते हैं। नेक्स्ट बच्चों, हमसे पूछा गया था कि अगर हम प्रयोग में आने वाली वस्तुओं को नहीं खरीदते हैं तो हमारे पैसे बचेंगे। सबसे पहली बात तो मेन बात यही है, है ना, अगर हम वेस्ट चीज़ों को, व्यर्थ की चीज़ों को नहीं खरीदते हैं तो इससे हमारे पैसे बचते हैं और घर में व्यर्थ की चीज़ें इकट्ठी नहीं हो पाती, फालतू का कूड़ा भी इकट्ठा नहीं हो पाता, है ना। और दूसरा ये होता है कि दूसरे के काम की अगर कोई वस्तु है और वो कम मात्रा में है, है ना, कम होने की वजह से वो उस वस्तु व्यक्ति को नहीं मिल पा रही है जिसकी उसको ज़रूरत है और किसी दूसरे ने खरीद लिया है, तो क्या फ़ायदा, ज़रूरतमंद व्यक्ति तो उसे खरीद ही नहीं सकता है, फिर वो वस्तु को जो है वो पूर्ण रूप से उपयोग में नहीं आ पाती है। क्योंकि जब तक वस्तु बेकार है, जब तक उसकी कीमत उस व्यक्ति तक ना पहुँचे जिसकी उसको ज़रूरत होती है, ठीक है। और दूसरी बात ये है कि पर्यावरण पर इसका ये प्रभाव पड़ता है बच्चों कि अगर हम व्यर्थ की चीज़ें खरीदते हैं और उसको लेकर इधर उधर डाल देते हैं कूड़े में, है ना, तो वो क्या होता है, पर्यावरण इससे प्रदूषित ही तो होता है। तो इसलिए हमें व्यर्थ की चीज़ों को नहीं खरीदना चाहिए। जो चीज़ हमें ज़रूरी होती है, हमारे काम की होती है, हमें वही चीज़ें खरीदनी चाहिए। तो बच्चों, इस तरह से ये हमारी आज की वर्कशीट बहुत ही आसान थी। आप लोग बिना किसी की हेल्प के भी कर सकते थे, लेकिन मैंने आपको इसको अच्छे से समझा दिया है। ठीक है, कोई और शब्द आपके दिमाग में अगर आ रहा है तो आप उसको भी ऐड कर सकते हो। ठीक है बच्चों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो इसको लाइक करो, अच्छे अच्छे कमेंट करिए और सब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करो बच्चों, ताकि आप मेरी नेक्स्ट वीडियो का भी लाभ ले सको। Thank you.